नमस्कार, मैं हूँ रिया और आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर। हमारे साथ हैं हमारे सहयोगी रंजीत झा। विधानसभा उपचुनाव होना है और इसको लेकर हर तरफ से तैयारियाँ पूरी हो ही चुकी है ऑलमोस्ट। ऐसे में राजद की तरफ से यह कहा गया था कि लालू प्रसाद यादव भी स्टार प्रचारक के लिस्ट में शामिल होंगे और वो भी बिहार आकर प्रचार प्रसार करेंगे। और अब ऐसा राबड़ी देवी ने जब कह दिया कि लालू प्रसाद यादव बिहार नहीं आ रहे हैं क्योंकि उनकी तबीयत ठीक नहीं है, तो इसके बाद कहीं ना कहीं राजद अब कमजोर पड़ेगी। कहा जा रहा था कि एक बल मिलेगा, लेकिन अब वो बल इन्हें नहीं मिल पाएगा। तो इसकी चर्चा करेंगे और साथ ही साथ एक और चर्चा होगी, जातीय समीकरण को जानेंगे Tarapur और कुशेश्वर स्थान के बारे में। तो इसके लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी हैं जी।
सबसे बड़ी बात है कि लालू प्रसाद यादव नहीं आएँगे, यह खबर ही राजद के उम्मीदवार को हतोत्साहित करने के लिए काफ़ी है। हालाँकि तेजस्वी यादव ने पूरी प्लानिंग की है Tarapur और कुशेश्वर स्थान में कि वह 43 विधायकों की फौज उतारे हैं, पंच, हर एक पंचायत के लिए सुपुर्द किया है कि अलग अलग विधायक जिम्मेदारी संभालें और वोट बैंक को टटोलने की कोशिश करें कि कैसे हम जो है इसमें जीत हासिल करें, क्योंकि हर कोई पार्टी तो यही चाहती है कि अगर मैदान में उतरे हैं तो फतह हासिल करें। लेकिन यहाँ मामला क्या है कि लालू प्रसाद यादव के नहीं आने का असर क्या हो सकता है, कि इसके पीछे की एक कहानी Tarapur में जरा समझिए और कुशेश्वर स्थान में बाद में बात करेंगे। कुशेश्वर स्थान में तो अमन भूषण हजारी से टक्कर होना है सबको, लेकिन Tarapur में अरुण शाह को जैसे ही राजद ने टिकट दे दिया तो वहाँ पर यह कहा जाने लगा कि लालू प्रसाद यादव आएँगे तो यादव वोटों की जो नाराज़गी है तो वो दूर की जा सकती है, क्योंकि जयप्रकाश नारायण यादव पूर्व केंद्रीय मंत्री रहे हैं, सांसद रहे हैं, विधायक रहे हैं, सब कुछ बिहार सरकार में भी उनकी हिस्सेदारी रही। तो ऐसे में जयप्रकाश नारायण यादव की बेटी को टिकट नहीं दिया गया, वो नाराज़गी खुलकर के सामने भी आई और अब कहा जाता है कि चीज़ों को मैनेज किया जा रहा है, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं। अगर यादव वोट बैंक खिसकता है तो लालू प्रसाद यादव के लिए मुश्किलें होंगी। ऐसी एक धारणा है कि यादव जो हमेशा है वो लालू प्रसाद यादव को वोट करते हैं, लेकिन जब लोग अच्छे से विश्लेषण करते हैं तो यादव वोट के खिसक जाने का भी डर राजद को सताता है। और लालू प्रसाद यादव अगर आते तो उनकी बातों का असर होता, क्योंकि जयप्रकाश नारायण यादव को लालू प्रसाद यादव का वफादार कहा जाता रहा है। जब लालू प्रसाद यादव बीमार थे तो उस वक्त जयप्रकाश नारायण यादव हमेशा साये की तरह उनके साथ रहते थे और भोला यादव रहते थे। ऐसे में जयप्रकाश नारायण यादव के बारे में कहा गया कि उनकी नाराज़गी कहीं ना कहीं राजद को नुकसान दे सकती है, लेकिन वहाँ पर जरा जो समीकरण है, जो उम्मीदवार हैं, और उनके फॉर्मूला को समझिए। और लालू प्रसाद यादव के आने नहीं आने का असर वो तो हर एक चुनाव में दिखता है। छः साल पहले लालू यादव जो है वो गए थे वहाँ पे, 2015 के चुनाव में वहाँ पे वो प्रचार करने गए थे, लेकिन 2000 जब 20 में मामला हुआ तो आ नहीं पाए। उन्होंने कहा भी था कि मैं तरफ कर रह गया, लेकिन तेजस्वी ने अच्छी फाइट दी, इन्होंने ये बातें कही थी। लेकिन अब हम जरा जातीय समीकरण को समझने की कोशिश करते हैं जो Tarapur है उसमें कुशवाहा नंबर वन वोटर हैं, वहाँ पे कुशवाहा बहुल क्षेत्र कहा जाता है। दूसरे स्थान पर यादव हैं और तीसरे पे वैश्य हैं जिसको बनिया कहते हैं वो हैं, चौथे पर मुसलमान हैं और चौथे पर ही ब्राह्मण और अग्री जाति भी है। अब यहाँ पर ये चीज़ देखिए कि मुसलमान और ब्राह्मण जो वोटर चौथे स्थान पर हैं, ये वोट बैंक किंग मेकर की भूमिका में होते हैं, जिसके साथ सट लिए जो हाँ जिता सकते हैं, ये ये पोजीशन में वो लोग रहते हैं।
उसके साथ वो उसे जिता
लेकिन यहाँ पर क्या है कि कुशवाहा वोटर है, कुशवाहा बहुल इलाका है, जो हमारे पास जो उम्मीदवार है उनकी भी जाति देखिए, जिस राजीव सिंह को टिकट दिया गया जेडीयू की तरफ से या एनडीए के उम्मीदवार बनाए गए, वो उनकी जाति कुशवाहा है नंबर वन, जो सबसे बहुल इलाका है जो वोट देता है।
नंबर वन
इसके साथ ही साथ देख लीजिए अरुण शाह जिनको दिया गया, ये सूढ़ी जात से आते हैं, क्योंकि जाति बहुत है, जाति के जनगणना को लेकर ऐसे ही देश में बवाल मचा हुआ।
बवाल मचा हुआ है।
राजीव मिश्रा ब्राह्मण है, वो कांग्रेस ने उन्हें खड़ा किया है।
कांग्रेस से
चंदन सिंह लोजपा से जो राजपूत हैं। अब यहाँ पर चर्चा ये है कि यादव, वैश्य और मुसलमान का वोट जो है ये अगर मिल जाता है, ये कहा जाता है कि ये तीनों मिल करके राजद को वोट करेगा। लेकिन यहाँ पर प्रॉब्लम क्या हो गई कि कांग्रेस ने अपने उम्मीदवार उतारे, और जब उतारे हैं तो ये कांग्रेस के उम्मीदवार जो हैं, जो ब्राह्मण से आते हैं, इसमें राजपूत और भूमिहार का वोट कहा जाता है छिटक सकता है, क्योंकि यहाँ पे लोजपा के चंदन सिंह भी खड़े हैं, चंदन सिंह राजपूत हैं, राजेश मिश्रा ब्राह्मण हैं, तो ब्राह्मण का वोट चल रहा है राजेश मिश्रा को, राजपूत का वोट जो है ये मतलब कि जो जातिगत तोड़ें चीज़ों को तो। लेकिन ऐसे अगर ये तीन वोट जो हम जब जोड़ते हैं, यादव, वैश्य और मुसलमान को जब हम जोड़ते हैं, ये तीनों वोट कुल मिला करके कुशवाहा से भी ऊपर जाता है। जो नंबर वन बहुल इलाका है जिनका, वो उनसे ऊपर जाता है।
तो नंबर वन हाँ हाँ।
लेकिन ज़रूरी यह है कि जो भी पार्टी अगर जीतना चाहे उनको तीनों का वोट अगर मिलेगा तब जो है मामला बदल सकता है, नहीं तो एनडीए में कुशवाहा का वोट और जो वैश्य का जो वोट होता है, ये वोट जो है थोड़ा बहुत बटेगा, लेकिन वैश्य का वोट जा, जा करके मिल जाएगा आपको एनडीए को, और कुशवाहा का वोट मिलेगा, तो इसी दोनों वोट से जीत जाएंगे। अगर ब्राह्मण का वोट कटता भी है, भूमिहार का वोट कटता भी है, वो राजेश मिश्रा काटेंगे या फिर चंदन सिंह काट लेंगे, तो इससे राजद को तो फायदा नहीं होने जा रहा है। और जो चुनावी आंकड़े पिछले साल के हैं, इसमें लोजपा उम्मीदवार ने तीसरा पोजीशन हासिल किया था, बारह तेरह हज़ार वोट उनको मिला है। राजेश मिश्रा निर्दलीय लड़े थे उस वक्त, उनको भी दस हज़ार से अधिक वोट था।
यानी कि बाजी लोजपा की तरफ़ पलटती दिख रही है, अगर दिख सकती है।
नहीं, तो लोजपा तीसरे नंबर की पार्टी रही है और 2015 में भी कहा जाता है कि उस वक्त भी लोजपा की उम्मीदवारी बहुत मजबूत रही, जो रामविलास पासवान की मेहनत की हुई है उसका असर है। तो ये चीज़ जो देखने को मिलता है कि लोजपा कड़ी फाइट दे रही है, लेकिन इस बार थोड़ा बिखराव होने के कारण, बहुत सारे उम्मीदवार हो जाने के कारण जो है मामला थोड़ा सा फंसता फंसता दिखाई पड़ रहा है और एनडीए की मजबूती दिखाई पड़ती है। लालू प्रसाद यादव अगर वहाँ जाते तो इसका फायदा राजद को मिलता, खास करके जो जयप्रकाश नारायण यादव की नाराज़गी है, वो नाराज़गी चाहे उनके सपोर्टर्स जो यादव हैं, क्योंकि उनका क्षेत्र रहा है तो वो इन चीज़ों को जानते हैं अच्छे से, तो वो सारे वोटर्स जो है इंटैक्ट हो जाते, उत्साह भर जाता और लालू प्रसाद यादव की बात काटते नहीं, तो एक क्षति जो है राजद को हो जाएगी यहाँ पे।
तो ये सवाल उठता है फिर कि लालू प्रसाद यादव तो आने वाले थे, ऑलमोस्ट क्लियर था कि 20 तारीख को लालू प्रसाद यादव पटना आ जाएंगे, लेकिन अब अचानक से राबड़ी देवी ने आकर ये बड़ा बयान दे दिया कि नहीं आएंगे, क्लियरली बोल दिया तबीयत खराब है, नहीं आएंगे, नहीं आ रहे हैं। तो ऐसा क्यों हो सकता है? क्या उनकी तबीयत एक्चुअली में बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी है या फिर इसके पीछे का रीज़न हम कुछ और भी देखते हैं?
बिल्कुल, इसके पीछे की कहानी को जरा दो तीन दिन पहले की खबरों पे आप गौर कीजिएगा कि निखिल आनंद ने एक प्रतिक्रिया दी थी कि लालू प्रसाद यादव अगर चुनाव प्रचार करने आते हैं तो मुश्किल में फंस जाएंगे, क्योंकि उन्हें जो जमानत दी गई है वह जमानत बस इस बिना पर दी गई है कि आप स्वास्थ्य लाभ लें, ठीक हो जाएं, तंदुरुस्त रहें, स्वस्थ रहें। अगर आप चुनाव प्रचार करने आते हैं तो आपको यह माना जाएगा कि आप तंदुरुस्त हो चुके हैं, ठीक हो चुके हैं, तो मामले आपके खिलाफ जो है जमानत के खिलाफ फिर से सीबीआई जा सकती है, अदालत में याचिका डाल देगी, तो ऐसे में परेशानी बढ़ जाएगी। तो उन्होंने कहा था कि कम से कम कोर्ट से अनुमति लेना पड़ेगा, बिना प्रशासन के इजाज़त के वो कैसे आ सकते हैं। तो ये सब सवालें जब जैसे ही खड़े हुए तो राबड़ी देवी को भी चिंता लगी होगी और यही चिंता लालू प्रसाद यादव को भी लगी होगी कि बड़ी मेहनत से बाहर निकले हैं, अगर कुछ गड़बड़ हुआ तो फिर जेल में बंद हो जाना पड़ेगा। तो ये सारी बातों को ध्यान में रखते हुए कहीं ना कहीं अब यह भी एक नज़रिया देखा जा सकता है, चूँकि सस्पेंस है, लालू यादव खामोश हैं, डरे हुए हैं या फिर हिम्मत करके बिहार आएंगे। राबड़ी देवी ने कहा वेट करें, तो सस्पेंस जो है वो तो बरकरार है, लेकिन एक बार जो उन्होंने कहा दिया कि अभी नहीं आ सकते हैं, तबीयत खराब है, और सत्ताईस अक्टूबर नियोजित कार्यक्रम था वहाँ पे उनका जाने का और बीस को पटना आने की बात हो रही थी, तो मतलब तो अभी तक तो कुछ क्लियर दिखता नहीं है।
हाँ, मतलब नहीं आ रहे हैं।
और सबसे बड़ी बात है कि चुनाव आयोग ने तो अप्रूवल दिया, लालू प्रसाद यादव का राजद प्रचारकों की लिस्ट में पहले नंबर पर नाम है, बोले तेज प्रताप यादव, मीसा भारती, राबड़ी देवी का नाम नहीं है, लेकिन उनका नाम तो है। ऐसे में लालू प्रसाद यादव की बातों को अगर हम लोग देखें तो मुझे लगता है कि एक पहलू यह भी है कि उनका आना तो बहुत फायदा करता, लेकिन बीजेपी का यह स्टेटमेंट कहीं ना कहीं उन्हें फिर से वह चीज़ याद दिला रहा है कि अगर हम खुल के चुनाव प्रचार करने लगे तो मुश्किल हो जाएंगी। क्योंकि आपको याद होगा तेज प्रताप यादव की जब शादी हुई थी तो उस वक्त लालू प्रसाद यादव को छोड़ा गया था और जेल प्रशासन ने इतना बड़ा शर्तों का पुलिंदा बांध करके दिया था कि लालू प्रसाद यादव अगर जाएंगे तो मुंह बंद रखेंगे, कोई पॉलिटिकल कोई हाँ कोई पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ में भाग नहीं लेंगे, बयान उनको नहीं देना है, चुप्पी साधे वो बैठे रहे थे।
हाँ, वो कहीं कुछ बोल नहीं सकते, सभा नहीं कर सकते।
उन्हें कहा गया कि जिस दिन आप ऐसा करेंगे उस दिन आपको वापस बुला लिया जाएगा। तो लालू प्रसाद यादव अभी भी यही सोच रहे हैं, उम्र का तकाजा देखते हुए, स्वास्थ्य का तकाजा देखते हुए, इन सारी चीज़ों के हिसाब से ही इन्हें जो है जमानत दे दी गई। अगर ऐसे में फिर से खुल करके पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ करेंगे तो इन इन पे टिप्पणी करने वाले बहुत सारे लोग हैं, चाहे सुशील मोदी हों या फिर कई प्रवक्ता हैं, नीरज कुमार हैं, हर कोई बहुत सारे लोग बोलने वाले हैं। तो बातें दूर तक जाएंगी, मामला कहीं सीबीआई संज्ञान ले ले तो इससे लालू प्रसाद यादव की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। तो इन्हीं मुश्किलों से बचने के लिए मुझे लगता है लालू प्रसाद यादव ने शायद कहा होगा कि अभी और हमको वेट करने का जो है समय है, इंतजार कर सकते हैं। उन्हें शायद तेजस्वी यादव पर भरोसा है कि तेजस्वी यादव अगर वहाँ जाते हैं तो वो मोर्चा संभाल सकते हैं चूँकि 2020 में संभाले थे। अब इसी के दौरान हम थोड़ा कुशेश्वर स्थान की भी चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि तेजस्वी यादव के भरोसे फिर से राजद है और वहाँ पे क्या होगा।
जी।
कुशेश्वर स्थान में जो हम लोग देखते हैं, वहाँ पे वहाँ के जो ग्राउंड रिपोर्टर्स होते हैं वो बताते हैं कि पार्टी से अधिक प्रत्याशी पे जनता भरोसा कर रही है वहाँ पे।
जी।
तो पार्टी से अधिक प्रत्याशी पर शशि भूषण हजारी का निधन हो गया, बेटे अमन भूषण हजारी को जेडीयू ने टिकट दे दिया। और शशि भूषण हजारी जब जीवित थे तो एक बार वो बीजेपी से लड़े थे, फिर वो वापस पाला बदल करके वो जदयू में आ गए थे, तो वहाँ भी उनकी जीत हुई थी।
और वहाँ भी उनकी
हाँ, तो ऐसे तो देखिए जो पार्टी बदलने का असर नहीं हुआ, मतलब, मतलब कैंडिडेट पे नहीं, कैंडिडेट पे वोट पड़ा।
पार्टी के नाम से कोई फर्क नहीं पड़ा है,
बाद में पता चला कि लास्ट मोमेंट पे शशि भूषण हजारी से जनता थोड़ी नाराज भी थी, लेकिन अमन भूषण हजारी को एक सिंपैथी वोट जो होता है निधन के बाद किसी उम्मीदवार का, वो मिलने की बात कही जाती है वहाँ पर।
मिलने वाला है।
और वोटर भी जो हमने देखा कि वहाँ पर लगभग ढाई लाख से अधिक वोटर हैं, और जिसमें से पिछले बार इन्होंने डेढ़ लाख से ऊपर लोगों ने वोट किया था, क्योंकि मतदान का प्रतिशत वही चौवन बावन तिरपन परसेंट हमेशा रहा है, ज़्यादा बढ़ता है नहीं। और यहाँ पर हार जीत का भी जो मार्जिन था वो पाँच परसेंट का था। जो कांग्रेस के उम्मीदवार अशोक राम वहाँ पर खड़े हुए थे, जो इन्होंने इस बार तो कांग्रेस ने उन्हें टिकट तो नहीं दिया, उनके बेटे को दिया, कुमार अतिरेक को।
कुमार अतिरेक
तो अतिरेक अभी खड़े हो गए हैं मैदान में, अतिरेक सोशल मीडिया पर भी खूब प्रचार प्रसार करने लगे हैं, वो दिखाई पड़ने लगा है, कैंपेन में लगे हुए हैं। क्योंकि अशोक राम जब वहाँ पे खड़े थे तो अच्छी फाइट दी थी, सपोर्ट वहाँ पर राजद का था, तो राजद को लगा कि इनको जो सपोर्ट करेंगे तो हम खुद का ही सपोर्ट क्यों ना करें, तो उन्होंने अपने उम्मीदवार जो उतारे गणेश भारती को। अब इन पर संशय है कि गणेश भारती क्या कर पाएंगे, और जो सीट है वहाँ पे वो सुरक्षित सीट है, सीट तो ऐसे ही दलित उम्मीदवार ही वहाँ पे खड़े होंगे, ये तो तय था। और लोजपा वहाँ भी एक फैक्टर है, लोजपा की वहाँ पर जो उम्मीदवार उस वक्त जो खड़े हुए थे वो उम्मीदवार तो इस बार नहीं है, लेकिन अंजू देवी को टिकट दिया गया है, लेकिन तीसरे नंबर की पार्टी कुशेश्वर स्थान में भी लोजपा रही थी।
लोजपा नहीं थी,
हाँ, तो ऐसे में चिराग पासवान कोई भरोसा है, लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास जो है फिर से बेहतर परफॉर्मेंस कर सकती है, तो इस उम्मीद के साथ चिराग पासवान भी अपनी ताकत झोंक रहे हैं।
झोंक रहे हैं,
तो वोट बैंक किसका कहाँ शिफ्ट होगा, जीत की गारंटी लोजपा नहीं दे सकती है, लेकिन तीसरे नंबर, हाँ, तीसरे नंबर की पार्टी में जा करके वो कई लोगों के वोट बैंक में सेंध लगा सकती है।
किंग मेकर बन सकती है,
ऐसे में वहाँ पर जो है जो जो ये वोटर होते हैं, जो पिछड़ा वोटर कहा जाता है, एससी वाले वोटर होते हैं, ये खुल करके किसको वोट करेंगे ये बड़ा मुश्किल हो जाता है। ऐसे में लालू प्रसाद यादव अगर वहाँ जाते, उनकी सभाओं का थोड़ा असर होता तो राजद को थोड़ा फायदा मिल सकता था, लेकिन कुशेश्वर स्थान जो मुझे लगता है कि अमन भूषण हजारी के ही पास रह जाएगा। अमूमन यह होता रहा है कि हाँ, जदयू के पास रह सकता है, और भले ही राजद पूरी ताकत झोंके, लेकिन उनको मुश्किलें देने के लिए अतिरेक और ये अंजू देवी हैं, ये परेशान करेंगे।
यानी कि जदयू। अंजू देवी लोजपा से और कांग्रेस।
हाँ क्योंकि इनके वोट जो है मायने रखते हैं। ये कहा जाता है कि लोजपा के जो वोटर्स हैं वो जनरली जेडीयू को परेशान करने के लिए होते हैं। 2020 के विधानसभा चुनाव में तो लोजपा ने जदयू को परेशान किया, तो इस बार देखना होगा कि क्या लोजपा के वोटर्स जदयू को ही परेशान करेंगे या फिर राजद को भी नुकसान करेंगे। और राजद के लिए तो ऑलरेडी कांग्रेस एक चुनौती है।
क्योंकि अभी एक चीज और हो गई है, वो ये हो गई है कि आरसीपी सिंह के सलाहकार बन गए हैं चिराग पासवान, मतलब सलाहकार वाले लिस्ट में शामिल हो गए।
देखिए, इसको ज़्यादा पॉलिटिकल देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एक कमेटी जब बनती है तो इसमें केंद्र सरकार जब डिसाइड करती है तो वो अलग एक पैरामीटर होता है, उसमें काफ़ी लोगों को ढूंढा जाता है, क्योंकि उस इस्पात मंत्रालय में बेहतर काम कैसे हो उसको लेकर के एक समिति बनती है। तो चिराग पासवान को यह जिम्मेदारी उस कमेटी में मेंबर बनाया गया है, चलो सलाहकार है।
तो हम लोग उस उस सोच से सोचना छोड़ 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 दें कि वो आरसीपी सिंह के सहयोग में है।
हाँ, ये वो नॉर्मली तो नहीं जा सकते हैं क्योंकि जेडीयू से उनका छत्तीस का आंकड़ा ऑलरेडी रहा है, तो वो मंत्रालय के अंदर उस विभाग में इनका सहयोग होगा, सलाह देंगे कि काम बेहतर कैसे हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे रिश्ते अभी भी गड़बड़ हैं, नीतीश कुमार के बिना पत्ता हिलना मुश्किल है, तो ये यही वहाँ पे समस्या है।
नीतीश कुमार से तो
तो ऐसे में कुशेश्वर स्थान और Tarapur उस उपचुनाव पे नज़र बनाए रखना पड़ेगा। लालू प्रसाद यादव का ना जाना कितना बड़ा फैक्टर है, जातीय समीकरण क्या कह रहा है, और कुशेश्वर स्थान और Tarapur में जो उम्मीदवार खड़े हुए हैं उनका अपना जनाधार क्या है।
तो फिलहाल इस डिस्कशन में इतना ही। आपने सुना, आपने जाना किस प्रकार से वहाँ का जातीय समीकरण है और साथ साथ लालू प्रसाद यादव के नहीं आने की वजह से राजद को क्या नुकसान झेलना पड़ेगा, क्या राजद के वोट गिरेंगे, राजद के वोट डाउन होंगे या अप होंगे, क्या तेजस्वी यादव सब कुछ संभाल पाएंगे, तमाम सवालों के जवाब हमने एक तरह से देने की कोशिश की है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे तरफ से।